हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया। So my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jr college में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। ओके, सो जैसा कि आपको पता है, we have started the topic which is nothing but the rotational dynamics. हम लोग का Rotational Dynamics चल रहा है, चैप्टर नंबर वन चल रहा है और पता है थोड़ा सा स्लो है, बट हम क्या करेंगे, हम थोड़ा सा पेस इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे। उसके लिए तुम लोगों का सपोर्ट चाहिए रहेगा। ओके, तो सबसे पहले फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को subscribe करो और अपने कलीग्स को शेयर कर दो फटाफट। ओके, बहुत मजेदार टॉपिक चालू होने वाला है आज। तो लास्ट लेक्चर में हम लोग का, अगर तुमको याद होगा तो हम लोग ने डिस्कशन कर लिया था Rotational Dynamics का रोटेशनल मोशन वाला पार्ट। ओके, सर्कुलर मोशन वाला पार्ट हम लोग ने खत्म कर दिया। हम लोग ने लास्ट लेक्चर में रोटेशनल मोशन वाला पार्ट चालू कर दिया था और रोटेशनल मोशन में हम लोग ने डिस्कशन कर लिया था मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है भाई, आ, फिर काइनेटिक एनर्जी क्या होती है रोटेटिंग बॉडी की, जो रोटेशनल का कंसेप्ट है वो क्या होता है, टॉर्क क्या होता है, वो सारी कहानी हम लोग ने देख ली थी। आज के जो टॉपिक में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो क्या डिस्कस करने वाले हैं, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं भाई angular momentum of rotating body, conservation of angular momentum, हम लोग मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखेंगे अलग अलग शेप्स का, फिर हम लोग देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट this are, ये जो दो क्वेश्चन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that is parallel axis theorem and perpendicular axis theorem. ये बहुत काम की चीज है। तो ये पांच टॉपिक आज के लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, खत्म करने की कोशिश करेंगे। ओके, चलो, सो आज का लेक्चर बहुत मजेदार होने वाला है। सबसे पहला काम क्या करना है, बुक और पेन लेना है, बैठ जाना है और वन शॉट में वीडियो कंप्लीट करना है। तैयार? स्टार्ट करें एवरीवन, चलो। सो, सबसे basic topic that is angular momentum of rotating body. अब मोमेंटम तुमको याद होगा, तुमने इलेवेंथ में पढ़ा है भाई। मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम क्या होता था? लीनियर मोमेंटम बेसिकली होता था कि P is equals to mv. It is a product of mass and velocity. It is a product of mass and velocity. तो मैंने तुमको एनालॉगस सिखाया। एनालॉगस मतलब क्या भाई, अगर तुमको लीनियर क्वांटिटी पता है और उसका एंगुलर क्वांटिटी निकालना है तो सिंपली क्या करो, उसके एनालॉगस से रिप्लेस कर दो। जैसे मान लो कि अगर हम लोग बात करें मास, भाई मास होता है लीनियर में, ओके, एंगुलर में क्या हो जाता है चीजें, एंगुलर मोशन रोटेशनल मोशन में क्या हो जाता है, वही चीज को हम लोग रिप्लेस कर देते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया से, which is nothing but I. मेरा जो लीनियर वेलोसिटी है that is we, वो रिप्लेस हो जाएगा किससे, ओमेगा से। तो ये आ गया मेरे पास formula for angular momentum. This is nothing but angular momentum, यही है मेरा एंगुलर मोमेंटम। अब मैंने तुमको जो ट्रिक समझाया ना, उससे तुमको ये बहुत इजी रहेगा। ओके, मोमेंटम बहुत इजी रहेगा ये कहानी भाई। अगर तुमको कोई भी लीनियर की क्वांटिटी याद है और तुमको उसको एंगुलर में कन्वर्ट करना है तो उसके एंगुलर क्वांटिटी से रिप्लेस कर दो सिंपली। तो हम लोग एंगुलर मोमेंटम को एल से रिप्रेजेंट करते हैं, मास के जगह हम लोग ने लिख दिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया और लीनियर वेलोसिटी की जगह हम लोग ने लिख दिया omega, which is nothing but angular velocity. हाँ या ना, कहानी समझ में आई कि नहीं समझ में आई एवरीवन? ओके, अब ये कहां से आया, कैसे आया, क्या कंसेप्ट है, क्या चीजें हैं, वो सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लो, एक करके सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, सो सबसे पहले तुमको एक चीज याद रखनी, क्या याद रखनी है, there is a relation between angular momentum and linear momentum and what is that relation, वो चीज पे गौर करो। तो अगर तुमको याद होगा भाई, टॉर्क को हम लोग कैसे ये कराते हैं, देखो जरा, टॉर्क अगर हम लोग देखने जाएं तो टॉर्क को हम लोग बेसिकली रिप्रेजेंट कराते हैं that is R cross F, है ना। तो टॉर्क बेसिकली होता क्या है, टॉर्क होता है तुम्हारा, टॉर्क क्या होता है, टॉर्क होता है तुम्हारा, it is a cross product of position vector, this is the position vector and this is the force, ये तुम्हारा पोजीशन वेक्टर है एंड फोर्स। इसको हम लोग टॉर्क को एक और नाम है, टॉर्क को हम लोग बोलते हैं moment of force, moment of force मतलब फोर्स का मोमेंट लेना, क्या करना, फोर्स का मोमेंट लेना। तो उसी तरह मेरे पास एंगुलर मोमेंटम और लीनियर मोमेंटम का भी रिलेशन है, and that relation is nothing but L is equals to R cross P, where R is nothing but your position vector and P is your nothing but, uh, linear momentum and L is nothing but angular momentum, which is also called as moment of linear momentum, which is also called as moment of linear momentum. Okay, देखो L क्या है, L is equals to R cross P। भाई देखो यहां पे ध्यान से समझने की कोशिश करो कि ये है क्या बेसिकली। देखो टॉर्क क्या है, टॉर्क है ये फोर्स अप्लाई किया, अब ये फोर्स अप्लाई किया आर डिस्टेंस पे, ये तुम्हारा आर डिस्टेंस है, फोर्स अप्लाई किया, इस पे क्या लग रहा है, टॉर्क लग रहा है। उसी तरह एंगुलर मोमेंटम क्या है, मान लो कि यहां पे मैं मोमेंटम अप्लाई कर रहा हूं, तो ये momentum into this R is nothing but angular momentum. Okay, मतलब मोमेंट ऑफ मोमेंटम। ओके, किसका, moment of momentum is angular momentum. मतलब जब कभी भी मैं लीनियर मोमेंटम को आर के उसके पोजीशन वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे को जो क्वांटिटी मिलेगा that quantity is nothing but angular momentum. वो जो क्वांटिटी है वो कौन सी क्वांटिटी होगी, वो क्वांटिटी होगी एंगुलर मोमेंटम। कहानी समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का? ये बहुत काम की चीज है, ये रिलेशन दिमाग में बैठा लो। अब ये रिलेशन आया कहां से, यही यही कंपेरिजन करो भाई, टॉर्क का जो फॉर्मूला है उसी तरह तुम्हारे पास एल का एक फॉर्मूला है, that is L is equals to R cross P. तो ये अपने को याद रखना, ये that is very important. Okay, बाकी चीजें अगर तुमको याद नहीं भी रहेंगी तो भी चल जाएगा, बट ये चीजें अपने को याद रखनी है। तो इसको साइड में कर देते हैं लेस से। अब ये वेक्टर फॉर्म में है, किसमें है, वेक्टर फॉर्म में। अगर ये वेक्टर फॉर्म में नहीं रहता, अगर मान लो ये वेक्टर फॉर्म में नहीं रखता हुआ, तो इसको ऐसे कैसे लिख सकते थे अपन, इसको अपन लिख सकते थे L is equals to R P sine theta. अब ये तुमको पता है कि भाई यहाँ पे क्रॉस साइन है, क्रॉस को अगर हटाना है तो साइन लगाना पड़ता है, ये दो चीजें अपने को पता है, यस और नो। तो एंगुलर मोमेंटम का अपने पास दो कंडीशन आ गया, that is L is equals to R cross P और L is equals to R P sine theta. Okay, अभी एक और फॉर्मूला हम लोग ने देखा था, that is L is equals to I omega.
भाई ये कहां से आया? ये सेम कहानी सेम कंसेप्ट से आया जो लास्ट लेक्चर में तुमको याद होगा, हम लोग ने काइनेटिक एनर्जी और टॉर्क निकालना सीखा था, सेम कहानी से ही आएगा। और मैंने शायद तक तुमको होमवर्क भी दिया था, अगर तुम लोग ने होमवर्क प्रैक्टिस किया रहेगा तो वेल एंड गुड, नहीं किया रहेगा तो यहां पे देख लो। ओके, क्या करना है हमको, स्टार्ट करना है वेलोसिटी से। ओके, तो क्या हो जाएगा, कंसीडर करेंगे हम लोग, लेट्स से बॉडी, एक बॉडी है, कंसीडर अ बॉडी। ओके, अब ये हम लोग ने एक बॉडी कंसीडर कर लिया है ना। अब बहुत सारे उसके अंदर मास है हमारे पास। ओके, हम लोग ने इंडिविजुअल पार्टिकल कंसीडर किया है, M1, M2, M3, M4, M5, M6, Mn तक, ऐसे बहुत सारे हैं। ओके, सो हम लोग ने बहुत सारे यहाँ पे मास कंसीडर कर लिए। तो consider a body of mass capital M, भाई उनका जो मास है वो कैपिटल एम है, ओके, बड़ा मास है, और उसके अंदर बहुत सारे इंडिविजुअल पार्टिकल है, also and also having individual particle of mass m1, m2, m3, ऐसे डॉट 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 कहां तक, mn तक, बराबर है ना। एंड रोटेटिंग विथ, ये एक मान लो कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी के साथ रोटेट कर रहा है, दैट इज ओमेगा। अब ओमेगा क्या है भाई, ओमेगा सबके लिए सेम होगा, याद रखना। लीनियर वेलोसिटी सबके लिए बदलती है बट ओमेगा सबके लिए नहीं चेंज होता, ये चीज याद रखना। ओके, ओमेगा और अल्फा सब पार्टिकल के लिए क्या होता है, सेम होता है। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं कि अगर इंडिविजुअल पार्टिकल है तो v1 पार्टिकल के लिए क्या हो जाएगा फॉर्मूला, भाई v1 के लिए मैं लिख सकता हूं r1 ओमेगा। अब मुझे पता है ये रिलेशन कहां से आ रहा है भाई, लेक्चर नंबर वन देख लो, v is equals to r omega. Okay, ये कहानी है। वेलोसिटी टू कहां से आ रहा है, that is v2 is equals to r2 omega, बराबर है ना। ऐसे हम लोग कहां तक जाएंगे, हम लोग जाएंगे भाई vn तक। Vn क्या हो जाएगा, that is rn omega, बराबर है ना। ओके, ऐसे हमारे पास सारे वेलोसिटीज निकल गए, v1, v2, v3। अब हम लोग क्या निकालेंगे, हम लोग निकालेंगे लीनियर मोमेंटम, बिकॉज हमको लीनियर मोमेंटम और एंगुलर मोमेंटम की कहानी पता है, उन दोनों का रिलेशन पता है। ओके, तो वो चीज पे हम लोग थोड़ा ध्यान देंगे। तो मान लो v1, v2, vn सब निकाल लिया। अब अपन क्या करेंगे, अब अपन निकालेंगे लीनियर मोमेंटम। तो लीनियर मोमेंटम क्या हो जाएगा, linear momentum is given by, देखो जरा लीनियर मोमेंटम क्या हो जाएगा, that is P1 is equals to m1 v1, है ना। लीनियर मोमेंटम मेरे को पता है क्या होता है, m1 v1। But what is v1, v1 is nothing but r1 omega. Substitute तो क्या मिलेगा, that is r1। What is v1, that is r1 omega, हाँ है ना। वैसे p2 क्या हो जाएगा, p2 will be that is m2 v2, हाँ है ना। अब m2 v2 है तो ऑब्वियसली v2 की जगह क्या पुट कर सकता हूं, r2 ओमेगा, तो पुट कर दो, that is m2 r2 omega. ऐसे हमको क्या पुट करना है, ऐसे हमको पुट, पुट करना है vn, तो क्या मिलेगा, that is pn is equals to r n omega, हाँ है ना। तो या आर एन नहीं है यहाँ पे, ओके, या आर एन ओमेगा। आप देखो जरा यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया, पहले हम लोग पुट करेंगे, पहले फॉर्मूला लिखेंगे, that is P N is equals to m n V N. अब वी एन के जगह पुट करेंगे आर एन ओमेगा, तो क्या हो जाएगा, that is M N R N omega, हाँ है ना। ये मेरे को मिल गया क्या, लीनियर मोमेंटम। अब मुझे पता है what is the relation between linear momentum and angular momentum, that is L is equals to R P sine theta. Again here theta will be zero, theta will be 90। अब थीटा 90 है तो साइन 90 क्या होता है, साइन 91 हो जाता है। कैसे 90 होगा, हम लोग ने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया है ये चीज। ओके चलो, ओके सो ध्यान से देखो क्या हो जाएगा। अगर हम लोग देखने जाएं यहां पे तो L का फॉर्मूला क्या है, angular momentum. Angular momentum is given by angular momentum that is L is equals to RP sin theta, that is RP sin theta. But again theta is 90. Theta 90 कैसे होता है वापस एक बार समझा देता हूं, देखो कोई गलत बात नहीं है। ओके, मान लो टेक this paper, एक शीट है ये। ओके, अब यहां पे ये रोटेट कर रहा है तो this is the axis of rotation, ये मेरा एक्सिस ऑफ रोटेशन है और यहां कहीं पार्टिकल होगा तो अगर हम लोग देखने जाए तो यहां से जो डिस्टेंस होगा, ओके, यहां से जो डिस्टेंस होगा अगर हम लोग देखने जाए, देखो ऐसा डिस्टेंस जो है ये क्या होगा, ये इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के साथ परपेंडिकुलर होगा। ओके, तो वहां पे जो एंगल होता है वो क्या होता है, वो 90 होता है, वो चीज थोड़ा याद रख लेना। ओके, तो यहाँ पे मेरे को क्या मिलेगा, L is equals to R P. अब ऐसे बहुत सारे पार्टिकल का देखने जाऊंगा तो L1 is equals to R1 P1, हाँ या ना। But what is P1, भाई यहाँ पे हम लोग ने P1 calculate किया है ना, P1 किसके बराबर है, M1 R1 omega के बराबर है, तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो तो क्या मिलेगा, देयरफॉर R1 same आएगा M1 R1, already एक R1 है, ये R1 जाएगा तो R1 का स्क्वायर इंटू M1 omega. ऐसी L2 के लिए लिख सकते हैं, L2 के लिए क्या हो जाएगा, that is R2 P2, यहाँ पे क्या मिलेगा मेरे को, that is R2 square M2 omega. ऐसी हम लोग Ln के लिए लिख सकते हैं, तो Ln के लिए अगर हम लोग लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, that is Rn Pn is equals to, यहां पे क्या हो जाएगा, that is Rn का स्क्वायर mn omega, हाँ या ना, हाँ या ना, बात सुन आ रहा है कि नहीं सुन आ रहा है। अब टोटल निकालना है, टोटल के लिए सबको क्या करो, टोटल के लिए सबको ऐड कर दो। अब जब तुम लोग टोटल के लिए सबको ऐड करोगे तो क्या मिलेगा तुमको, total angular momentum will be, total angular momentum will be, so that is L is equals to L1 plus L2 plus L3, ऐसे हम लोग कहां तक जाएंगे, Ln तक जाएंगे। ओके, अब सब में देखो जरा, सब में कुछ चीज तो कॉमन आ रहा है, जरा ध्यान से देखो, सारे चीज में कुछ चीज तो कॉमन आ रहा है, देखो जरा सब में अगर हम लोग ध्यान देंगे तो ओमेगा सब में कॉमन आ रहा है, तो ओमेगा अगर मैं कॉमन ले लेता हूं तो क्या मिलेगा मेरे को, मेरे को मिलेगा that is M one R one का square plus M two R two का square plus M three R three का स्क्वायर, ऐसे कहां तक मिलेगा मेरे को, ऐसा एम एन तक मिलेगा। ओके, तो that is M N R N का स्क्वायर बराबर, और बाजू में ओमेगा कॉमन आ जाएगा। अब इसको क्या लिखते हैं जरा देखो ध्यान से, ये हम लोग ने पढ़ा है लास्ट लेक्चर में। This is nothing but your moment of inertia भाई, the product of mass and square of the distance between the axis of rotation and that particle is nothing but a moment of inertia. तो ये पूरा का पूरा क्या है, ये तुम्हारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। So this can be written as summation of I is equals to one to N M I R I का स्क्वायर, हाँ या ना, into omega, and this thing is nothing but a moment of inertia. तो I omega, L is equals to क्या मिल गया, L is equals to I omega मिल गया। This is your angular momentum of rotating body. अगर बोला कि भाई derive the formula for angular momentum of rotating body, तो ये फॉर्मूला है जो अपने को डिराइव करना है। ओके, स्टार्ट करना है अपने को यहां से, डायग्राम बना देना है, थोड़ा बहुत कंसिडरेशन लिख देना है और यहां तक अपने को वो चीज बताना है। ओके, याद रखना एंगुलर मोमेंटम इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इस चैप्टर में एक से बढ़ के एक डेरिवेशन है और सारे के सारे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, याद रखना। ओके, यहां पे डेरिवेशन का बहुत महत्व पड़ता है, क्योंकि अगर हम फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में ज्यादा करके थियरी ना आके डेरिवेशन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं तीन मार्क वाले क्वेश्चन में, तो वो चीज पे थोड़ा ध्यान दो। क्लियर बात समझ आ गई? ओके, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is conservation of angular momentum. अगर तुमको याद होगा तो तुम्हारा जो लीनियर मोमेंटम है वो भी कंजर्व्ड होता है। ओके, लीनियर मोमेंटम तुम्हारा क्या होता है, कंजर्व्ड होता है। सिंस लीनियर मोमेंटम तुम्हारा कंजर्व्ड होता है तो एंगुलर मोमेंटम भी तुम्हारा क्या रहेगा, कंजर्व्ड रहेगा। ओके, तो कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम मतलब जब कहीं पे भी एंगुलर मोशन हो रहा होगा, अब एंगुलर मोशन में सारे मोशन आ जाते हैं, सर्कुलर मोशन हो गया, रोटेशन मोशन हो गया, कहीं पे भी मतलब बॉडी टर्न हो रही है तो वहां पे जो मोमेंटम लग रहा होगा ना, जो तुम्हारा एंगुलर मोमेंटम लग रहा होगा वो हमेशा कांस्टेंट होता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि कंसीडर करो एक बैलेट डांसर। ओके, एक बैलेट डांसर तुम लोगों ने देखा रहेगा, वो स्केटिंग स्केट पे डांस करते हैं वो लोग, देखा रहेगा तुम लोग ने। ओके, तो कहानी देखो क्या होता है, मान लो कि यहाँ पे एक बैलेट डांसर है, तो यहाँ पे दो कंडीशन देखते हैं। कंडीशन वन क्या है भाई, ये डांस कर रही है जब, बट ये जो डांस कर रहे हैं तो ये अपना हाथ बाहर रखे हैं, कहां पे रखे हैं, बाहर रखे हैं। अब ये अपना हाथ बाहर रखे हैं तो इनका जो मास डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से ज्यादा दूर तक है। ये मान लो मेरा एक्सिस ऑफ रोटेशन है, एक्सिस ऑफ रोटेशन से मास यहां तक डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब मास बहुत ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब मास ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी ज्यादा होगा, तो लेट्स से यहां पे आई क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। अब आई ज्यादा रहेगा तो इसका जो स्पीड है वो क्या होगा, कम रहेगा, मतलब ओमेगा जो है वो कम रहेगा। तुम लोगों ने देखा रहेगा जब वो हाथ बाहर करके घूमते हैं तो थोड़ा स्लो घूमते हैं, बराबर। अब मान लो सेम चीज, ओके, उसका मास चेंज नहीं हुआ, कुछ भी चेंज नहीं हुआ, बस उसने क्या किया भाई, घूमने के लिए अपना जो हाथ है वो अंदर ले लिया।
ओके, मान लो ऐसा कर लिया, अब मान लो ऐसा कर लिया तो अब मेरा जो मास है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से सिर्फ यहीं तक दूर है, बराबर, इससे ज्यादा मास डिस्ट्रीब्यूशन दूर है नहीं, मतलब यहां पे मास डिस्ट्रीब्यूशन कम हुआ। सिंस मास डिस्ट्रीब्यूशन कम हुआ तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, मतलब आई कम हो जाएगा। अब जैसे ही आई कम होगा भाई ओमेगा अपने आप बढ़ जाएगा, मतलब ओमेगा अपने आप बढ़ जाएगा। इसका मतलब यह है कि यहां पे जो प्रोडक्ट है आई ओमेगा का वो ऑलवेज क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। मतलब अगर एक चीज कम होगी तो दूसरी चीज अपने आप ज्यादा हो जाएगी और उनका जो प्रोडक्ट होगा वो हमेशा कांस्टेंट आएगा। ओके, मतलब मान लो यहां पे आई फोर है तो यहां पे ओमेगा फाइव हो जाएगा, यहां पे आई फाइव हो जाएगा तो ओमेगा फोर हो जाएगा, ऐसे। ओके, क्लियर बात समझ आ गई? मतलब उन दोनों का जो प्रोडक्ट रहने वाला है that will be a that will be a constant. Okay, that is why it is called as कि भाई जो एंगुलर मोमेंटम है वो हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। मतलब जो एल होगा वो हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। ओके, अब कंडीशन यह है कि भाई एक्सटर्नल टॉर्क नहीं लगना चाहिए, in the absence of the external torque, यहां पे एक्सटर्नल टॉर्क का कोई भी प्रेजेंस नहीं होना चाहिए। ओके, सो ये डिराइव करेंगे, हमको आता है डिराइव, एक्सप्लेन एंड डिराइव, या फिर प्रूफ एंड डिराइव, या फिर स्ट्रेट एंड डिराइव, ओके, या फिर स्टेट एंड एक्सप्लेन। तो वो कहानी कैसे प्रूफ करनी है, क्या करनी है, क्या चीज उसमें बताना है, वो चीज सारा चीज हम लोग यहाँ पे देखेंगे। Okay, so let us start. ये चीजें मैंने तुमको ये, ये प्रैक्टिकली नॉलेज दिया मैंने तुमको कि भाई एग्जाम्पल के तौर पे, बट एक्चुअल में कैसे ये थ्योरेटिकली काम करता है वो चीज हम लोग देखेंगे। तो कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम हम लोग क्या लिख सकते हैं, in the absence of, in the absence of external torque, external torque, in the absence of external torque क्या होगा भाई, the angular momentum of rotating body, angular momentum of rotating body is always conserved और या फिर कांस्टेंट। ओके, इतना हम लोग बोल सकते हैं। अब ये कहानी अपने को प्रूफ करना है। ओके, अब प्रूफ कैसे करेंगे देखो ध्यान से। So let us start with a basic. अपने को एक फॉर्मूला पता है, वो फॉर्मूला अपन लेके चलेंगे। सो वी नो दैट, हमको पता है एक formula, that is L is equals to R cross P, हम लोग ने देखा इसके पहले, और यही फॉर्मूला हम लोग लेके चलेंगे भाई, L is equals to R cross P। अब इनको डिफरेंशिएट कर देते हैं, तो दोनों साइड अगर हम लोग डिफरेंशिएट करेंगे तो differentiating with respect to time, अगर हम लोग दोनों साइड डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा मेरे को, यहाँ पे मिलेगा that is dl by dt, है ना, इज इक्वल्स टू यहाँ पे क्या आ जाएगा, that is d by dt in bracket r cross p, बराबर in bracket r cross p. Okay, अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे। अब मुझे पता है यहाँ पे दोनों मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई है मतलब यहाँ पे तुम लोग का प्रोडक्ट रूल लगेगा, यूवी रूल लगेगा, यस और नो। तो यहाँ पे अप्लाई करो यूवी रूल, क्या मिलेगा देखो जरा, यूवी रूल क्या बोलता है भाई, एक बार एक को डिफरेंशिएट करो, दूसरे को एज इट इज रखो, फिर दूसरे को डिफरेंशिएट करो, पहले को एज इट इज रखो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखो जरा, dr बाई dt, मैंने इसको डिफरेंशिएट किया, क्रॉस पी को वैसे ही रखा। अब since it is a vector product, order change मत करना, ऑर्डर चेंज कर दोगे तो गलत हो जाएगा। प्लस अब आर को वैसे ही रखते हैं, किसको डिफरेंशिएट करते हैं, dp बाई dt को डिफरेंशिएट करते हैं, बराबर। अब जरा ध्यान से देखो dr बाई dt क्या होता है, dr by dt is nothing but a velocity. भाई देखो ना, ये पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर को अगर मैं टाइम से डिफरेंशिएट करूंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, लीनियर वेलोसिटी। तो ये हो गया मेरा लीनियर वेलोसिटी, बराबर। यहां पे क्या है, इनटू मोमेंटम। अब देखो जरा ये मोमेंटम को क्या मैं लिख सकता हूं, मास इनटू वेलोसिटी। यहां पे मास इनटू वेलोसिटी लिख दिया मैंने मोमेंटम को, हाँ या ना। प्लस ये आर को एज इट इज रखो। अब यहाँ पे देखो dp बाई dt, ये dp बाई dt है क्या, that is nothing but a force. Newton second law याद करो, न्यूटन सेकंड लॉ क्या बोलता था, the rate of change of momentum, the rate of change of momentum is nothing but force. तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा क्रॉस एफ, हाँ या ना, बराबर। समझा कि नहीं समझा? ये आर क्रॉस एफ, ये आर क्रॉस एफ होता क्या है जरा याद करो तो, it is nothing but a torque. तो आर क्रॉस एफ को हम लोग टॉर्क लिख सकते हैं, प्लस टॉर्क हो जाएगा। और इस चीज को अपन क्या लिख सकते हैं, देखो मास एक स्केलर क्वांटिटी है, मास को बाजू में ले लो, क्या मिलेगा, वी क्रॉस वी. और सबको पता है भाई सेम क्वांटिटी का अगर क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं तो आंसर क्या आता है, आंसर आता है जीरो, मतलब वी क्रॉस वी क्या हो जाएगा, तो यहां पे हम लोग बोल सकते हैं here v cross v is zero, yes और नो, वेक्टर फॉर्म में कर रहे हैं तो भाई इसका जो क्रॉस प्रोडक्ट है वो जीरो हो गया पूरा का पूरा, ये तो जीरो हो गया। तो मेरे को dl बाई dt क्या मिलेगा, मेरे को dl बाई dt मिलेगा, दैट इज टॉर्क, है ना। dl बाई dt ये पूरा का पूरा पार्ट जीरो हो गया तो क्या बचा, टॉर्क बचा। अब यहां पे हम लोग ने लिखा है देखो जरा, in the absence of external torque, मतलब यहां पे टॉर्क एब्सेंट है। Since torque is absent, torque का वैल्यू क्या हो जाएगा, zero. Okay, so since torque is absence, since torque is absence, भाई टॉर्क का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। अब टॉर्क का वैल्यू जीरो हो गया तो मेरे को क्या मिलेगा, dl by dt is equals to zero. क्या मिलेगा, dl by dt is equals to zero. और मुझे पता है भाई किसी भी क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन अगर जीरो आ रहा है तो वो क्वांटिटी क्या होती है, कांस्टेंट होती है, यस और नो। अगर किसी भी क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन जीरो आ रहा है, जैसे मान लो कि अगर मैं तुमको बोलूं डिफरेंशिएट करो फाई को, तो फाई को तुम लोग डिफरेंशिएट करते हो आंसर क्या आता है, जीरो। कारण क्या है, कारण यह है कि ये जो फाई है ये कांस्टेंट है, तो वही सेम कहानी यहां पे भी लगेगी। अगर dl बाई dt, अगर dl बाई dt जीरो है मतलब क्या है, मतलब L जो है वो कांस्टेंट है।
तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूं भाई angular momentum is constant, yes और नो। यहाँ पे क्या बोल सकता हूं मैं, एंगुलर मोमेंटम और इज कांस्टेंट, या फिर मैं बोल सकता हूं I one omega one बराबर हो जाएगा आई टू ओमेगा टू से, हाँ है ना, ये भी बोल सकता हूं, दोनों बराबर है। या फिर ये बोल दूं या फिर ये बोल दूं कि भाई I one omega one is equal to I two omega two. Okay, ये दोनों सेम ही स्टेटमेंट है, याद रखना। क्लियर, बात समझ आ गई एवरीवन, पक्का? ओके, ये आता है क्वेश्चन। ओके, ये क्वेश्चन तीन मार्क के लिए, चार मार्क के लिए पूछा जा सकता है, या फिर कभी-कभी ना एक मार्क के लिए पूछ लेते हैं खाली इसका स्टेटमेंट। भाई स्टेटमेंट बोलो क्या है, तो स्टेटमेंट ये लिख देने का, इतना इतना स्टेटमेंट लिखने के बाद ये स्टेटमेंट लिख दो और ये वाले फॉर्मूला लिख दो, कहानी खत्म, तुमको एक मार्क मिल जाएगा। Okay clear, this is nothing but a conservation of angular momentum. भाई किसी भी, याद रखना, किसी भी एंगुलर मोशन के दौरान, एंगुलर मोशन बोले तो रोटेशन मोशन हो गया या फिर सर्कुलर मोशन हो गया, किसी भी एंगुलर मोशन के दौरान तुमको हमेशा एंगुलर मोमेंटम क्या मिलेगा, कांस्टेंट मिलेगा, याद रखना। क्लियर एवरीवन, पक्का? ये प्रिंसिपल इस्तेमाल करोगे न्यूमेरिकल बहुत जल्दी सॉल्व होगा तुम्हारा, याद रखना। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे moment of inertia of a uniform disc. Okay, जैसे मैंने तुमको बताया था लास्ट लेक्चर, अगर तुमको याद होगा तो लास्ट लेक्चर में हम लोग ने मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ा था। भाई मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, ओके, और मैंने तुमको यह भी बोला था कि हर एक शेप का, हर एक साइज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, बदलता है, यस और नो। उसके शेप और उसके साइज के हिसाब से, मास डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बदलता है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का जो जनरल फॉर्मूला है वो हमको पता है, that is nothing but a summation I is equals to one to N M I R I का स्क्वायर। ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला है। बट what about, भाई ये तो कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, बट मान लो कि अगर कोई एक रेगुलर शेप हो, वो रेगुलर शेप का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकालेंगे, वो चीज हम लोग यहां पे देखने वाले हैं। ओके, सो हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग कौन से शेप का देखेंगे, हम लोग देखेंगे यूनिफॉर्म डिस्क। तो मान लो ये एक डिस्क है, यूनिफॉर्म डिस्क है, ये येलो कलर का जो दिख रहा है ये तुम्हारा एक यूनिफॉर्म डिस्क है। तो हम लोग कंसीडर कर लेते हैं, consider a uniform, consider a uniform disc, okay, of mass m, of mass m and radius r, capital R, okay, uh, radius हम लोग ले लेते हैं capital R, and surface density, surface density that is sigma. जैसे मान लो कि तुमने डेंसिटी पढ़ा है, मास डेंसिटी पढ़ा है, जैसे रो, रो क्या होता है, रो होता है मास बाय वॉल्यूम, हाँ या ना, ये तुम लोग ने पढ़ा है ऑलरेडी। यहाँ पे एक और क्वांटिटी है that is called sigma. Sigma को हम लोग बोलते हैं सरफेस डेंसिटी। सरफेस डेंसिटी मतलब यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे आ जाता है मास बाय एरिया। क्या आ जाता है, मास बाय एरिया। ये जो वॉल्यूम है that volume replace with area. Okay, मतलब ये टू डी फिगर है, टू डी फिगर, इसका कोई थिकनेस नहीं है ना, ऐसा नीचे कोई थिकनेस नहीं है, ऐसा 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 कोई थिकनेस नहीं है। सिंस कोई थिकनेस नहीं है तो भाई उसके पास वॉल्यूम नहीं होगा, उसके पास क्या होगा, उसके पास होगा सिंपली एरिया। तो इसलिए यहाँ पे हम लोग सिग्मा डिफाइन करते हैं, that is called surface density. And what is surface density, that is mass by area. Clear बात समझ में आ गई? जैसे जैसे कोई नया टर्म आते जाएगा मैं तुमको वहीं पे एक्सप्लेन करते जाऊंगा। ओके, ये ऑलरेडी हम लोग ने पढ़ा है बट मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं कि तुमको भाई याद आ जाए। Okay, that is called mass by area. इसको क्या बोलते हैं, मास बाय एरिया। ओके चलो, सो let us start. हम लोग एक स्ट्रिप कंसीडर करेंगे। क्या करेंगे, एक सेंटर में हम लोग स्ट्रिप कंसीडर कर रहे हैं let's say, जिसका थिकनेस dr है और वो सेंटर से कितने डिस्टेंस पे है, सेंटर से वो r distance पे है। ओके, let's say centre से वो कितने डिस्टेंस पे है, r distance पे है वो। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखने जाएं तो बेसिकली सिग्मा कैसे डिफाइंड होगा, सिग्मा डिफाइंड होगा that is mass by capital M by area, हाँ या ना। अब एरिया अगर मैं पूरे डिस्क का देखने जाऊं तो फॉर पूरा disc the area will be pi r square. तो एरिया के जगह हम लोग लिख सकते हैं क्या, that is called pi r square. ये किसके लिए, फॉर डिस्क, ओके, फॉर पूरा डिस्क। ओके, अब छोटे एलिमेंट के लिए देखो भाई, ये जो छोटा एलिमेंट है इसके लिए देखो, ये छोटे एलिमेंट के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, for small element sigma will be that is dm mass. Let's लो, इसका जो मास होगा ये स्ट्रिप का, ये छोटा सा मास डीएम मास होगा, यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग। ओके, अब उसका एरिया क्या हो जाएगा, what will be the area of that strip, इसका एरिया, स्ट्रिप का एरिया क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देखो इसका सरकमफरेंस क्या हो जाएगा, that is called two pi r, yes और no, that is two pi r, yes और नो, ये उसका सरकमफरेंस हो गया into the thickness that is dr. Okay, वो इनटू थिकनेस हो जाएगा that is dr, है ना। अब यहां से देखो दोनों सिग्मा मिल गया मेरे को, अब दोनों सिग्मा सेम होगा भाई, मास डिस्ट्रीब्यूशन तो सेम ही होगा ना, यस और नो, यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन है। तो अगर हम लोग देखने जाए तो पर यूनिट एरिया जो मास डिस्ट्रीब्यूटेड है वो तो सेम होगा, मतलब सिग्मा तुम लोग छोटे एलिमेंट का लो फॉर स्मॉल एलिमेंट या फिर पूरे डिस्क का लो, क्या ही मिलेगा, सेम ही मिलेगा। तो ये जब सिग्मा दोनों सेम है तो यहां पे मैं बोल सकता हूं ना, यहां पे मैं बोल सकता हूं m divide by pi r square is equals to dm divide by two pi r into, यहां पे dr आ जाएगा, dm नहीं आएगा, यहां पे आएगा dr।
D R thickness का है ना वो, हाँ है ना। अब यहां से देखो मेरे को डीएम क्या मिल रहा है, therefore dm is equals to, ये सारी क्वांटिटी इधर लेके जाओ तो क्या हो जाएगा, that is 2 pi small r d r divide by pi capital R square into M, हाँ है ना। देखो पाई से पाई कटा, यस और नो, ओके, पाई से पाई कट जाएगा, यस और नो, तो मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को मिलेगा dm is equals to two r into d r capital M, capital M by R का स्क्वायर, हाँ है ना। ये मेरे को डीएम मिल गया। अब मेरे को पता है भाई मोमेंट ऑफ इनर्शिया का डेफिनेशन क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का डेफिनेशन है जब तुम्हारे पास डिस्क्रीट मास हो तो क्या हो जाएगा, देखो जरा यहाँ पे we have the definition, अगर तुमको याद होगा तुमने पहला वाला लेक्चर देखा रहेगा Rotational Dynamics का, मेरे ख्याल से लेक्चर नंबर 3, अगर नहीं देखा है तो पहले देख के आ जाओ क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वहां पे हम लोग ने मोमेंट ऑफ इनर्शिया को कैसे डिफाइन किया है, वहां पे हम लोग ने मोमेंट ऑफ इनर्शिया को डिफाइन किया है I is equals to integration R square dm, हाँ या ना, हम लोग ने डिफाइन किया है भाई R is equals to integration R square dm। But what is dm, यहां से हमको डीएम मिल गया, देखो जरा ध्यान से, यहां से मेरे को डीएम क्या मिला है, देखो जरा, यहां से मेरे को डीएम मिला है, ये डीएम को यहां पे पुट कर दो, बस यहां पे ध्यान देना, ये मैंने कैपिटल आर है, मैंने गलती से स्मॉल are लिख दिया, ये कैपिटल आर है, कैपिटल आर स्क्वायर, बराबर। तो जरा सब्स्टिट्यूट करो, देखो क्या मिलेगा, तो therefore I is equals to integration R square को वैसे ही रखो, तो R square as it is आ गया, ये जो डीएम है ये डीएम के जगह पूरा ये पुट कर दो, तो that is two R into d r divide by capital R square into M, हाँ या ना। क्या किया, कुछ नहीं किया, बस ये जो डीएम का वैल्यू है ये पूरा का पूरा वहां पे पुट कर दिया, that is to are, ये आर है not are square, okay. अब क्या हो जाएगा, देखो क्या क्या कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, that is I is equal to, देखो टू बाहर आ जाएगा, एम बाहर आ जाएगा, मास होल मास कांस्टेंट रहेगा, capital R, capital R is nothing but the radius of disc, वो भी कांस्टेंट रहेगा, तो सारा चीज बाहर आ जाएगा, तो क्या मिलेगा मेरे को, देखो जरा two M by R square बाहर आ गया, इंटीग्रेशन ये आर स्क्वायर है ये आर है, that is R cube into d r. अब कहां से कहां तक ये आर वेरी कर रहा है, ये जो स्मॉल are है ये कहां से कहां तक वेरी कर रहा है, ये वेरी कर रहा है यहां जीरो से पूरा टोटल आर तक, यस और नो, तो that is varying from zero to capital R, बराबर। अब क्या हो जाएगा, देखो जरा इसको इंटीग्रेट करो तो क्या हो जाएगा, that is two M by R square, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो R raise to four by four, हाँ है ना, कहां से कहां तक, जीरो से आर तक, कहां से कहां तक, जीरो से आर तक, तो ये हो गया two M by R square in bracket R raise to four divide by four, कहां से कहां तक, आर से जीरो। सब्स्टिट्यूट the limit, अगर लिमिट सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या मिलेगा, इक्वल्स टू, अगर हम लोग लिमिट सब्स्टिट्यूट करेंगे that is two M By capital R square, by capital R square क्या हो जाएगा, आर रेस टू फोर, यहां पे आ जाएगा R raise to four divide by four minus zero, हाँ है ना। अब क्या ही हो जाएगा देखो जरा, ये टू वन जा, ये टू टू जा, ये रेस टू फोर का कैंसिल हो जाएगा टू और यहां पे बचेगा टू, हाँ है ना। तो आर रेस टू टू तो क्या मिलेगा, that is M R square by two, हाँ है ना। This is the moment of inertia of a disc. Okay, uniform अगर डिस्क रहेगा तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, इतना मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा। कब, जब उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन कहां से पास हो रहा हो, उसके सेंटर से पास हो रहा हो। तो अगर उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन सेंटर से पास हो रहा हो तो उसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो कितना होगा, M R M R square by two, कितना होगा, M R square by two होगा। ओके, ऐसे बहुत सारे अलग अलग शेप्स के हमारे पास, रिंग के लिए है हमारे पास। अगर तुमको, अगर तुमने टेक्स्ट बुक खोल के देखा रहेगा, यहाँ पे देखो तो यहाँ पे है तुम्हारे पास आ, पूरा का पूरा देखो आ, तुम्हारे पास येलो में पूरा का पूरा लिखा हुआ है, डिस्क के लिए लिखा हुआ है, रिंग के लिए लिखा हुआ है, ओके, सॉलिड स्फीयर के लिए लिखा हुआ है हमारे पास, ओके, सारा चीज है। तो मैं एक बार सजेशन दूंगा कि ये टेबल एक बार गो थ्रू कर लो और याद कर लो। देखो हम डिराइव तो कर ही सकते हैं ऐसे, हम लोग प्रोसेस से, इस प्रोसेस से किसी भी शेप का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लोग डिराइव कर सकते हैं, बट अच्छा होगा कि अगर तुमको चीजें थोड़ी सी रटी हुई हो तो क्या होगा, एग्जाम में हमको बहुत फायदा होगा। अगर मान लो डेरिवेशन नहीं आया और मान लो मेरे को किसी का फॉर्मूला चाहिए तो मेरे को पूरा डिराइव करना पड़ेगा, तो उसमें मेरा टाइम वेस्ट हो जाएगा, यस और नो। तो डेरिवेशन तो तुमको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने तुमको करके बताया, बट साथ में तुमको चीजें डायरेक्ट याद होनी चाहिए। तो वो जो येलो टेबल मैंने तुमको दिखाया टेक्स्ट बुक का, वो एक बार गो थ्रू कर लेना, तुमको काम आएगा वो चीज। ओके, अब यहां पे कहानी क्या बनती है, कहानी ये बनती है कि मान लो यहां पे मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, लेट्स से अगर मुझे किसी ने बोला कि भाई यहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, इस एक्सिस के अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए वी हैव टू थियरम, हमारे पास दो थियरम है। One is called as parallel axis theorem and another is called as perpendicular axis theorem. Okay, and one of the most important question of this chapter. Okay, again I am saying कि भाई Perpendicular Axis Theorem और Parallel Axis Theorem बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से समझने की कोशिश करो। बहुत चिंदी टॉपिक है, ज्यादा दिमाग लगाने वाला टॉपिक नहीं है, बहुत चिंदी टॉपिक है और आराम से आ जाएगा। ओके, क्लियर? चलो कहानी समझने की कोशिश करते हैं, ध्यान से समझो, ज्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो लेट्स से भाई एक रिजिड बॉडी है, यहां पे हम लोग ने एक रिजिड बॉडी कंसीडर कर लिया है, यस और नो। अब यहां पे दो एक्सिस हम लोग कंसीडर कर लेते हैं, लेट्स से एक एक्सिस पास हो रहा है ओ पॉइंट से और एक एक्सिस पास हो रहा है लेट्स से सी पॉइंट से, यस और नो। अब ये जो सी वाला पॉइंट है ये है भाई the axis of rotation passing through the centre of mass, मतलब यहां पे ज्यादा करके हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता होता है, ज्यादा करके हमको पता होता है। जैसे मान लो कि ये ये वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये इसके सेंटर से पास हो रहा है ना, और यहां पे मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है भाई, यहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, that is I is equals to.
M R square by two, हाँ है ना। तो सेंटर पे ज्यादा करके मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता होता है। Let's say यहां पे मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, ओ एक्सिस पे मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, भाई ओ एक्सिस से पास हो रहा है और यहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया मेरे को निकालना है, तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं parallel axis theorem. Okay, what is parallel axis theorem? Parallel axis theorem बोलता है कि भाई the moment of inertia at any point, the moment of inertia at any point is equals to the sum of moment of inertia, sum of moment of inertia about center of mass, center of mass से जो पास हो रहा है वो वाला moment of inertia and the product of mass and square of the distance. भाई ये जो दोनों एक्सिस के बीच का जो डिस्टेंस है ना, let's say उसको एच नाम दिया है, तो उनका स्क्वायर। तो फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है I naught is equals to I C plus M H का स्क्वायर। आई नॉट ऐसे याद कर सकते हो भाई, आई नॉट मतलब जहां पे निकालना है, आईसी मतलब ऐसा एक्सिस जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रहा है और जिसके अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमको पता होता है, प्लस एम एच का square. M is nothing but a mass of the body, whole body, and h is nothing but a distance between both parallel axis, both the parallel axis. Okay, बात समझ आ रही है? चलो अब इसका डेरिवेशन भी आता है, ये तो स्टेटमेंट की बात हो गई, अब इसको डिराइव करेंगे कि ये फॉर्मूला आया कहां से है, तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग कुछ कहानी देखेंगे जरा जरा। ओके, let's say कि भाई ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है आई नॉट, तो आई नॉट से एक छोटा मास हम लोग कंसीडर कर लेते हैं डीएम, तो आई नॉट से वो जो डीएम मास है, let's say उसका जो डिस्टेंस है वो ले लो are not, और सेम आईसी, ये जो पॉइंट दिख रहा है तुमको जो एक्सिस ऑफ रोटेशन सी से पास हो रहा है, तो यहां से एक पॉइंट ले लेते हैं आरसी डिस्टेंस। क्या ले लेते हैं? RC distance. अब मुझे पता है what is moment of inertia along O. अगर हम लोग देखने जाएं तो ओ से जो एक्सिस पास हो रहा है उसके अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना मिलता है, उसके अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिलेगा, that is I naught is equals to integration R naught square into dm. हम लोग ने ये फॉर्मूला देख लिया, यस और नो। अब मान लो moment of inertia along C, जो सी वाला पॉइंट है, यहां से जो एक्सिस पास हो रहा है उसके अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, that is I C is equals to integration R C square dm. हाँ या ना? ये दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपने को आ गया, दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपने पास है। अब इनके बीच में कहीं ना कहीं रिलेशन डेवलप करना है, और वो रिलेशन डेवलप करने के लिए we will use the triangle. हम लोग ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है ना, let's say O D N, ये वाला ट्रायंगल हम लोग इस्तेमाल करेंगे। ओके, तो मैं बोल सकता हूं in triangle, in triangle O D N, दिख रहा होगा सबको, ओ डी एन, ये जो ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल देखो क्या है, जरा ध्यान से देखो। तो उसमें मैं बोल सकता हूं पाइथागोरस थ्योरम लगाओ जरा, तो ओडी का स्क्वायर ओडी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा तुम्हारे डीएन के स्क्वायर से प्लस ओएन के स्क्वायर से, हाँ या ना। तो यहाँ पे आ जाएगा ओएन का स्क्वायर प्लस डीएन का स्क्वायर, ये तो सबको पता है भाई पाइथागोरस थ्योरम है। अब ये जो ओएन है, ये ON can be written as OC plus CN, OC plus CN. तो ये ओएन को हम लोग लिख सकते हैं OD square, yes और no, ON can be written as that is OC plus CN, हाँ या ना, that is OC plus CN plus DN को ऐसी रखो एज इट इज डीएन का स्क्वायर। अब यहाँ पे जरा देखो ब्रैकेट ओपन करो इस चीज को, इस चीज को अगर ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या मिलेगा, ओडी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा, ब्रैकेट ओपन करो a plus b whole square का फॉर्मूला लगाओ, दैट इज ओसी का square plus two OC into CN plus CN का स्क्वायर प्लस डीएन, हाँ या ना, का स्क्वायर। ये जो डीएन का स्क्वायर है ये एज इट इज। अब यहां पे ही छोड़ दो इसको, यहां पे ही छोड़ दो। अब दूसरा ट्रायंगल कंसीडर करो, let's say in a triangle, ये जो छोटा वाला ट्रायंगल दिख रहा है ना, ये वाला, ये छोटा वाला ट्रायंगल कंसीडर करो, let's say that is C D N. तो in triangle C D N, इसको इक्वेशन नंबर वन डाल के ऐसे ही छोड़ दो, ओके, इसको छोड़ दो, इसमें काम आएगा अभी, देखो जरा ध्यान से। तो in triangle C D N, यहां पे भी पाइथागोरस लगाओ, देखो क्या मिलेगा, पाइथागोरस लगाएंगे तो ये सी डी का स्क्वायर, सी डी का स्क्वायर, देखो सी डी का स्क्वायर किससे बराबर हो जाएगा, दैट इज डीएन के स्क्वायर प्लस सीएन के स्क्वायर से, हाँ या ना। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं सीएन का स्क्वायर प्लस डीएन का स्क्वायर। अब ध्यान से देखो, मैंने तुमको बताया था भाई, यहां पे देखो सीएन का स्क्वायर प्लस डीएन का स्क्वायर, सीएन का स्क्वायर प्लस डीएन का स्क्वायर, मतलब सीएन स्क्वायर प्लस डीएन के स्क्वायर के जगह हम लोग सीडी स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये सीडी स्क्वायर यहां पे चिपका दो, क्या मिलेगा देखो जरा, क्या मिलेगा देखो जरा ध्यान से, ये चिपका दो यहां पे, तो therefore you will get OD का स्क्वायर इज इक्वल्स टू ओसी का square plus two OC into CN, और साथ में इसके जगह क्या आ जाएगा, इसके जगह पूरा का पूरा आ जाएगा सीडी का स्क्वायर, तो प्लस सीडी का स्क्वायर, हाँ है ना। अब जरा ध्यान से देखो ओडी है क्या, OD is nothing but R naught, तो यहां पे लिख दो आर नॉट का square is equals to OC. देखो ध्यान से जरा ओसी है क्या, ध्यान से देखो OC is nothing but H, तो यहां पे लिख दो एच का स्क्वायर प्लस यहां पे क्या हो जाएगा टू ओसी, अगेन ओसी क्या है that is H, integration CN, CN को एज इट इज रखो, प्लस यहां पे क्या हो जाएगा सीडी। जरा ध्यान से देखो सीडी क्या है, सीडी है तुम्हारा आरसी, तो तुम्हारा आरसी का, अब इसको इंटीग्रेट कर दो विथ रेस्पेक्ट टू डीएम, तो इंटीग्रेटिंग, इंटीग्रेटिंग with respect to dm, हाँ या ना? तो इसको इंटीग्रेट कर दो, तो इंटीग्रेशन ऑफ are not का square dm is equals to integration of h square dm plus integration of 2h into Cn dm plus integration of RC square dm, हाँ या ना? अब देखो ये तो तुमको पता ही है भाई, integration of R naught square dm क्या है, आई नॉट, तो इसकी जगह तो आई नॉट आ जाएगा, ये चीज तो क्लियर हो गया। Integration of R C square, इसके यहां तो आईसी आ जाएगा, मतलब इसके जगह आईसी आ जाएगा, ये भी क्लियर हो गया। अब यहां पे देखो एच स्क्वायर को बाहर ले लो, जब तुम एच स्क्वायर को बाहर ले लो क्योंकि वो कांस्टेंट है ना भाई, कितना भी तेज इसको रोटेट कर लो, the distance between both the axis will be constant, तो एच स्क्वायर बाहर आ जाएगा तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएम आ जाएगा, और इंटीग्रेशन ऑफ डीएम क्या हो जाएगा, that is M. और ये जो क्वांटिटी है ना, this quantity become zero, ये जो क्वांटिटी है ना इसको हम लोग जीरो लिख देते हैं। क्यों जीरो लिखते हैं? ऑलवेज रिमेंबर, एक स्टेटमेंट लिख के देता हूं, वो चीज याद रखना। Okay, moment of mass, moment of mass along center of mass is always zero. Okay, sum of moment of mass, moment of mass मतलब क्या भाई, डिस्टेंस इनटू मास। यहां पे देखो ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस इनटू मास, ये सीएन क्या है, ये सीएन डिस्टेंस है ना, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इनटू ये मास, तो ये मोमेंट ऑफ मास है किसके अलोंग, सेंटर ऑफ मास के अलोंग। तो sum of moment of mass along centre of mass is always zero. तो ये कंडीशन जीरो हो गया, ये कंडीशन जीरो हो गया। यहां पे क्या मिलेगा, ये जो इंटीग्रेशन ऑफ डीएम है, इंटीग्रेशन ऑफ डीएम क्या होगा भाई, छोटे छोटे मास को अगर हम लोग इंटीग्रेट करेंगे तो मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को मिलेगा बड़ा मास। तो यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे आ जाएगा कैपिटल एम, हाँ यस और नो। और यही तो फॉर्मूला है, यही तो फॉर्मूला है, देखो जरा, that is I naught is equals to IC plus M H का स्क्वायर, यस और no. This is nothing but your parallel axis theorem, यही तुम्हारा Parallel Axis Theorem है। बात समझ आ रहा है everyone? This is nothing but a parallel axis theorem. Everyone पक्का समझा? Okay, what is the statement? Statement is nothing but a by the sum, uh, the moment of inertia about any axis is equals to the sum of moment of inertia about center of mass and a product of mass of the body and a square of the distance between the axis. Okay, भाई दोनों एक्सिस के बीच का जो h है उसका square. This is nothing but a statement. तो कभी-कभी आता है state and derive the formula. So भाई स्टेटमेंट है तुम्हारे पास, बुक में है, ऑलरेडी है, मैंने बता दिया है, रट लो उस चीज को, और डेरिवेशन तुम्हारे सामने है, बहुत बेहतरीन आसान से डेरिवेशन है। हाँ, इसमें डायग्राम कंपलसरी है, डायग्राम बनाओगे, याद रखना फिजिक्स में जितना डेरिवेशन में तुम डायग्राम बनाओगे, जितना तुम कंसिडरेशन लिखोगे ना, चीजों वही समझ में आने लगेगी, मतलब सामने वाला समझ में आ जाएगा, हाँ बंदा, बंदे को पता है, बंदा अपने को घुमा नहीं रहा है। ओके, तो ये बहुत एडवांटेज चीज है, याद रखना। ओके, दिमाग में बैठा के रखना। क्लियर? ये हो गया तुम्हारा Parallel Axis Theorem. क्या हो गया? Parallel axis theorem.
The next is perpendicular axis theorem. Okay, perpendicular axis theorem भी बहुत इजी कहानी है। यहां पे मान लो कि एक लैमिनार बॉडी है। ओके, याद रखना Perpendicular Axis Theorem हम लोग तभी लगा सकते हैं, Parallel Axis Theorem तभी लगा सकते हैं जब लैमिनार बॉडी हो, मतलब उसकी जो थिकनेस हो ना वो ना के बराबर हो, याद रखना। ओके, ये हम लोग एक कंसिडरेशन है कि यहाँ पे कोई भी थिकनेस हम लोग इमेजिन नहीं करते। This is called as laminar body, मतलब जिसकी थिकनेस ना के बराबर हो तो वो पतला सा बॉडी है। Okay, this is called as laminar body. तो ये एक पतला सा बॉडी है, ओके, पतला जिसकी थिकनेस ना के बराबर है। अब Perpendicular Axis Theorem के लिए हमारे पास तीन एक्सिस होना चाहिए भाई, तीनों एक्सिस म्यूचुअली परपेंडिकुलर होने चाहिए, दो एक्सिस उस प्लेन पे होने चाहिए और एक एक्सिस उस प्लेन से बाहर होना चाहिए। जैसे यहां पे देखो एक्स और वाई उस प्लेन में है, मतलब उस प्लेन पे है, ऐसा है, ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया और जो जेड है वो उससे बाहर निकला हुआ है, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया और जेड उससे बाहर निकला हुआ है। ओके, तो यहां पे what is perpendicular axis theorem say that, perpendicular axis theorem say that भाई आई जेड बराबर होगा I X plus I Y के। आई जेड किसके बराबर होगा, मतलब जो एक्सिस परपेंडिकुलर है, जो बाहर आ रहा है उस लैमिनार बॉडी से, वो बराबर होगा sum of both the axis जो उस प्लेन पे हैं, जो दोनों प्लेन पे हैं, जैसे एक्स और वाई प्लेन पे है ना, तो उन दोनों का सम जो करोगे तो तुमको थर्ड एक्सिस मिलेगा। क्या मिलेगा? थर्ड एक्सिस मिलेगा। That is moment of inertia about an axis perpendicular to the plane is equal to the sum of moment of inertia in the plane. अब moment of inertia along the axis in the plane, जो एक्सिस है, जो प्लेन पे है, जो प्लेन पे है उनका सम करोगे तो तुमको थर्ड एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिलेगा। ये कहां से आता है? सेम डेरिवेशन। ओके, मान लो भाई यहां पे एक ट्रायंगल एज्यूम कर लो, ये वाला ट्रायंगल, लेट्स से इसका नाम दे दो ओ, इसका नाम दे दो पी और इसका नाम दे दो एम। तो इन ट्रायंगल OPM क्या मिलेगा? इन ट्रायंगल OPM अगर हम लोग देखने जाए तो OPM ट्रायंगल में क्या मिलेगा अपने को? सेम पाइथागोरस लगाना है, तो दैट इज OM का स्क्वायर बराबर हो जाएगा, ये OM हाइपोटेनस है बराबर, ये परपेंडिकुलर है, तो OP का square plus that is PM का स्क्वायर, है ना। अब इसको इंटीग्रेट कर दो विथ रेस्पेक्ट टू DM, तो integrating with respect to DM तो क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ OM का square into DM is equals to integration of OP का square into DM plus integration of PM का स्क्वायर इंटू डीएम। तो ये क्या ही है, जरा OM देखो, OM क्या है, OM is nothing but a distance from z axis to DM, that is r। तो यहां पे लिख दो r का स्क्वायर।
ओपी जरा ध्यान से देखो, ओपी क्या है भाई, ओपी ये डिस्टेंस है, मतलब ये तुम्हारा एक्स डिस्टेंस हो गया, तो write down this x square dm plus integration of PM. जरा ध्यान से देखो, PM is nothing but your y, तो वाई स्क्वायर डीएम है ना। तो यहाँ पे बेसिकली क्या मिलेगा मेरे को, ध्यान से अगर तुम लोग देखोगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा that is integration of r square dm is nothing but a moment of inertia about z axis, integration of x square dm. देखो x कहां से डिस्टेंस है, y से डिस्टेंस है, मतलब it is nothing but a moment of inertia about y axis and this is nothing but a moment of inertia about x axis. आ गया, यही तो है, सिंपल सा डेरिवेशन है, खाली तुमको ट्रायंगल एज्यूम करना है, उसको इंटीग्रेट करना है, you will get the answer. Okay, यहां पे समझने वाली बात क्या है कि ब-, ऐसा मत रटो कि I Z I X I Y, ना ना ना। अब मान लो अगर किसी ने ऐसे घुमा के दे दिया तुमको, मान लो इसको जेड लिखा ही नहीं, मान लो तुम लोग ने किसी ने ऐसा लिख दिया कि भाई ये वाई है और ये जेड है और ये एक्स है, तो तुम ऐसा रटोगे I Z is equals to I X plus I Y, तो गलत हो जाएगा। यहां पे ध्यान दो भाई, कौन सा एक्सिस है, देखो ये कौन सा बाहर निकल रहा है, परपेंडिकुलर कौन सा है, परपेंडिकुलर सरफेस को परपेंडिकुलर कौन सा है, उस प्लेन को परपेंडिकुलर कौन सा है, आई वाई। तो क्या हो जाएगा, आई वाई बराबर होगा उस प्लेन पे कौन सा है, that is I Z and I X, तो I Z plus I X, ऐसे याद रखो। ओके, तो तुमको समझ में आएगा चीजें, यस और नो। मैं वापस लिख देता हूं क्योंकि हम लोगों ने डेरिवेशन उसके बेसिस पे ही किया है। ओके, बट ऐसे नहीं याद रखना है कि भाई I Z is equal to I X plus I Y, ना ना ना, ये चीज रटना नहीं है। ओके, हाँ, ये पता होना चाहिए कि ये वाला जो है वो परपेंडिकुलर टू द प्लेन है, मतलब प्लेन से बाहर आया हुआ है। ओके, और ये जो, जो दोनों है ये प्लेन पे है, ऑन द प्लेन है। ओके, क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन, पक्का समझ में आया सबको? ओके, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, याद रखना, parallel axis theorem as well as perpendicular axis theorem, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों तुमको ध्यान से करना है। ओके एवरीवन, पक्का? और एग्जाम में कभी-कभी खाली स्टेटमेंट पूछ लेते हैं, और खाली स्टेटमेंट पूछ लिया तो स्टेटमेंट लिख दो और फॉर्मूला लिख दो, वेल एंड गुड है, कोई प्रॉब्लम नहीं, तुमको मार्क्स मिल जाएगा। ओके, चलो, सो आज का टॉपिक हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे ऐड करेंगे, बहुत लेंदी वीडियो हो गया, बट भाई आज हम लोग ने अच्छा खासा टॉपिक कवर किया है। तुमको क्या करना है, तुमको सारे टॉपिक रिवाइज करना है, रिवाइज करो, कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नहीं तो मैंने तुमको इंस्टाग्राम का हैंडल दिया हुआ है, वहां पे जाके डीएम करो, कोई इशू नहीं है। ओके, क्लियर, वहां पे हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं। चलो, सो आज का टॉपिक क्या करेंगे, यहीं पे एंड करेंगे। अगर तुम लोग ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, फटाक से बेल आइकन दबाओ, क्योंकि तुमको भाई क्या करना है, नोटिफिकेशन जाना चाहिए, यस और नो, और अपने कलीग्स पे शेयर करो। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, समझ में आया सबको। और बाकी जो रिमेनिंग टॉपिक है नेक्स्ट लेक्चर में आएगा, सो हम लोग रोलिंग मोशन स्टार्ट कर देंगे और नेक्स्ट लेक्चर में ही हम लोग रोलिंग मोशन खत्म कर देंगे। ओके, उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल पे बढ़ जाएंगे। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? चलो, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.